नमस्कार साथियों, हम चर्चा करते हैं मुद्रा बंध और ध्यान साधना की। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आचार्य कौशल कुमार जी, योग इंडिया फाउंडेशन दिल्ली से प्रेसिडेंट हैं वहाँ। मैं उनका स्वागत करता हूँ स्टूडियो में। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
धन्यवाद।
और डॉक्टर तबस्सुम फातिमा, जो योग नेचुरोपैथी संस्थान थाने मुंबई से हैं, मैं उनका भी बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। डॉक्टर तबस्सुम जी, आपका भी कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
हम मुद्रा बंध और ध्यान साधना की बात कर रहे हैं, तो सबसे पहले मैं आचार्य जी से मुद्रा के विषय में कि मुद्रा का शाब्दिक अर्थ क्या होता है और मुद्रा करनी क्यों चाहिए, इसके बारे में मैं जानकारी लेना चाहूँगा।
मुद्रा का अभिप्राय एक शारीरिक स्थिति से होता है। किसी कोई एक शारीरिक स्थिति है जिस स्थिति में आपका मन एकाग्र हो जाता है, चंचलता को छोड़ करके एकाग्रता और स्थिरता की ओर हो जाता है, उसको हम मुद्रा कहते हैं। मुद्राएँ यद्यपि हमारे यहाँ राजयोग में नहीं है, हठ योग में ही इनका जिक्र होता है। और जहाँ तक बात है कि मुद्राओं का हम अभ्यास क्यों करते हैं, तो मूलतः जैसा कि हठ योग में कहा भी गया है कि केवलम राजयोगाय हठ विद्योपदिश्यते, राजयोग के लिए हम हठ विद्या का उपदेश करते हैं। उसमें है हठ विद्या में, हठ विद्या में अनेकों चीज़ें हैं, जैसे कुछ लोग चार पद्धतियाँ मानते हैं, कुछ लोग छः मानते हैं, कुछ लोग आठ मानते हैं, कुछ लोग सात मानते हैं। जैसे हमारे यहाँ हठ प्रदीपिका में हैं स्वामी स्वात्मा राम जी, वो चार ही चीज़ों की चर्चा करते हैं। और चार चीज़ों की चर्चा क्यों करते हैं? सबसे पहला आसन है, दूसरा प्राणायाम है, और प्राणायाम के पहले वो कहते हैं कि आप षटकर्म कर लें। तीसरा उनका मुद्रा है, और चौथा नाद अनुसंधान या समाधि है। तो और ये चारों चीज़ों को बताते क्यों हैं? बताते इसलिए हैं कि आप एक एक स्टेप से आगे बढ़ करके थोड़ा बाह्य यानी आसन और षटकर्म इन सब का अभ्यास करके अपने शारीरिक और मन को शुद्ध करें और धीरे-धीरे समाधि की ओर, एकाग्रता की ओर, चित्त की स्थिरता की ओर बढ़ें। तो मुद्रा भी उसी चित्त की स्थिरता के आगे बढ़ने में एक महत्वपूर्ण कदम होता है और यह आंतरिक कदम होता है। आंतरिक कदम का अभिप्राय है कि यह आपके मन और शरीर दोनों की स्थितियों से जुड़ा हुआ होता है। तो इसका अभ्यास करने से जो महत्वपूर्ण है वह, जैसे कि अगर आप पढ़ें हठ योग ग्रंथों को, तो हमारे स्वामी स्वात्मा राम जी ने दस मुद्राओं का जिक्र किया है और कुछ लोगों ने घेरंड संहिता में पच्चीस मुद्राओं का जिक्र है। तो जैसे बंध आदि सब उसी में आ जाते हैं। महाबंध है, महावेद है, महामुद्राएं हैं, इस तरह से बजरौली मुद्रा है, इस तरह से ढेर सारी मुद्राओं का जिक्र आता है। लेकिन इन सब का जो मूल अभिप्राय है वह है चित्त की स्थिरता, शरीर को स्वस्थ करना, शरीर को हल्का हल्कापन करना। जब शरीर हल्कापन होता है, शरीर में स्वास्थ्य उभरता है, तो हमारा मन भी वह स्थिरता की ओर जाता है और फिर अल्टीमेटली हम समाधि की ओर जाते हैं। तो मूल जो अभिप्राय है वह मुद्रा का कि मुद्रा हमारे शरीर की वह स्थिति देती है जो मन को अच्छी तरह से एकाग्र करके समाधि की ओर ले जाता है।
आचार्य जी, यहाँ आपने बहुत ही ठीक से बताया कि मुद्रा जो है वो स्थिरता प्रदान करने के लिए और एक ऊर्जा नियमन के लिए ऊर्जा का, प्राण शक्ति का एक अलग ही मतलब उसका कार्य है। तो यहाँ जो मुद्रा की बात की गई है उसमें हस्त मुद्रा भी होती है और कुछ काया मुद्रा कहिए, मुख मुद्रा कहिए, आसन मुद्रा कहिए, आसन की स्थिति में है। तो इन दोनों का अपना अलग अलग महत्व है।
हाँ, बिल्कुल अलग अलग महत्व है। यद्यपि हमारे हठ योग ग्रंथों में हस्त मुद्राएं नहीं पाई जाती हैं। हठ योग ग्रंथों में केवल शारीरिक मुद्रा, शारीरिक स्थिति इन्हीं का विधान है और इन्हीं की चर्चा है। बाद के लोगों ने, अनेकों लोगों ने, जैसे न तो गोरख संहिता में है, न तो हठ हठ प्रदीपिका में है, न तो घेरंड संहिता में है, न तो शिव संहिता में है, हस्त मुद्राएं कहीं नहीं पाई जाती हैं। बाद के लोगों ने हस्त मुद्राओं का जिक्र किया है। यद्यपि हस्त मुद्राएं, जैसे कि आप ध्यान में बैठते हैं तो अपने हाथ को, अपनी उंगलियों को इस तरह से बांध दें। जब आप ध्यान में बैठते हैं तो ध्यान में बैठने के जो भी आसन हैं, आप देखें पद्मासन है, सिद्धासन है, स्वास्तिक आसन है, यह आपके पैरों को बांध देते हैं कि ताकि आपके पैरों में चंचलता न रह जाए। उसी तरह से हाथों को भी बांध देने की प्रथा थी कि आप अपने हाथ को इस तरह से रख लें, ऐसे रख लें या इस तरह से रख लें तो आपके हाथ भी स्थिर हो जाएं। मूलतः कहने का अभिप्राय इसमें है कि आपका शरीर में जो अंग हैं उनमें स्थिरता आप दे दें, वे बंध जाएं। जब वो बंध जाते हैं तो आपकी ऊर्जा का क्षय नहीं होता है। जो ऊर्जा बाहर की ओर बहिर्गमन करती रहती है वह क्षय न होकर के वह अंदर की ओर एकत्र होकर के वह चैनलाइज होकर के ऊपर जो कुंडलिनी जागरण की स्थिति होती है, शिव का दर्शन होता है, परमात्मा का दर्शन होता है, उसकी तरफ हमारी ऊर्जा लग जाती है। एक तो आपने हस्त मुद्राओं के विषय में जो कहा, दूसरा जो हमारी शारीरिक मुद्राएं हैं उन शारीरिक मुद्राओं में भी उनका भी उनका जो हमारी आंतरिक ऊर्जा है, जैसे हमने बाहर के अपने शरीर को तो स्थिर कर लिया, लेकिन जो हमारी अंदर की ऊर्जा है वह चंचल पड़ी हुई है, उसको इसका अभ्यास करके, जैसे कि प्राणायाम का, कुंभक का और इनका मुद्राओं का अभिप्राय करके, अब अभ्यास करके हम अपने उन अंदर की शक्तियों को भी चैनलाइज करते हैं, स्थिर करते हैं, तो वे भी उपयोगी हैं और ये भी उपयोगी हैं। लेकिन अंदर की शक्तियों को चैनलाइज करना, उनको स्थिर करना, वह ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। मुझे लगता है कि इसीलिए हमारे यहाँ जो हठ योगी थे, पुराने लोग जैसे गोरक्ष जी थे, मत्स्येंद्रनाथ जी थे, इन लोगों ने केवल हमारी शारीरिक मुद्राओं का ही जिक्र किया था।
बिल्कुल, जो मुद्राओं की बात आपने बताई कि बहुत सारे अलग शास्त्रों में उनका जिक्र नहीं किया जाता, लेकिन आजकल मुद्राओं को लेकर के भी काफ़ी लोग इसमें इंटरेस्टेड रहते हैं। और कई बार ऐसी बात आती है कि यदि जो लोग, और ये वास्तव में देखा भी गया है कि जो अगर लोग बहुत ज़्यादा आसन नहीं कर सकते या प्राणायाम करने की उनकी क्षमता नहीं है, तो वृद्ध लोग हैं या ऐसे लोग हैं जो रोगी हैं, तो बैठ कर के किसी ऐसी अवस्था में या उस पोजीशन में वो छोटी मोटी जो मुद्रा वाली चीज़ें कर सकते हैं। जैसे हस्त मुद्रा, कई प्रकार की हस्त मुद्राएं हैं, उनके करने से एक बड़ा अलग ही उनका एक प्रभाव जो है शरीर पर वास्तव में आता भी है। चाहे वो ज्ञान मुद्रा की बात करें या हृदय मुद्रा की बात करें, तो उनका अलग अलग प्रभाव जो है माना गया है। इसमें जो बंध के विषय में सर जो आता है आचार्य जी कि बंध जो है वो बांधने से जिनका मतलब हम समझते हैं, तो बंध के विषय में हम क्या इनको परिभाषा देना चाहेंगे?
बंध जैसे शब्द से ही स्पष्ट है, बंध का मतलब बांधना। और क्या बांधना है? जो चीज़ खुली हुई है, जो चीज़ बहुत बाहर की तरफ जिसका बहिर्गमन हो रहा है, तो ऊर्जा को बांधने की बात है कि हमारी ऊर्जा जो है, जो सामान्य व्यक्ति है, सांसारिक व्यक्ति है, गृहस्थ व्यक्ति है, या आप किसी को भी, एक हर एक मनुष्य को देखें कि उसकी ऊर्जा का बहिर्गमन होता रहता है।
जी।
हमारे अंदर असीम ऊर्जा है, अनंत शक्ति है, और यह तो आप तब इसका अनुभव करेंगे जब आप योग का अभ्यास करना शुरू कर दें। फिर आपको पता चलता है कि हम कितनी अपनी शक्ति का हमने जो है अपव्यय कर दिया, दुरुपयोग कर दिया। तो कहने का अभिप्राय है कि हमारे अंदर बहुत शक्ति है, वह शक्ति बाहर की ओर खुली हुई है, उसे हमें बांध बनाना, बांध बना करके उस शक्ति को रोकना होता है। बंध यही कार्य करता है कि हम अपनी उस शक्ति को बांध देते हैं, और केवल बांधना ही नहीं, उसको फिर चैनलाइज भी करना होता है।
तो
तो केवल आप बांध देंगे तो बांध टूट जाता है, लेकिन उसको हमें चैनलाइज करना होता है। तो इस तरह से बंध का अभ्यास करके हम अपनी शक्ति को बांधते भी हैं और चैनलाइज भी करते हैं ऊपर की ओर। जैसे आप पढ़ेंगे आगे चल करके तो अनेकों ग्रंथियाँ होती हैं, ब्रह्म ग्रंथि है, विष्णु ग्रंथि है, रुद्र ग्रंथि है। फिर हम इनका अभ्यास करके उन ग्रंथियों का हम भेदन करते हैं और अंततः हम वहाँ पहुँचते हैं। बात जहाँ तक इसकी आती है मुद्रा और बंध की, तो आप ये देखें कि हमारे पुराने जो हठ योग ग्रंथ हैं, जैसे कि हठ प्रदीपिका है, गोरक्ष संहिता है, घेरंड संहिता है, इसमें बंध जो है वह मुद्रा का पार्ट है। बंध जो है उसको अलग से नहीं कहा गया है, वो मुद्रा के ही पार्ट में कहा गया है कि इतने प्रकार की मुद्राएँ होती हैं, बंध भी उसमें एक एक मुद्रा है।
बिल्कुल आचार्य जी, ये आपने बहुत ही उचित बताया कि बंध जो है वो ऊर्जा को सीमित करने का एक अपना बांधने का काम करता है और जो इतनी सारी ऊर्जा हमारे पास होती है, जो लोगों को पता ही नहीं है वास्तव में कि हमारी असीम ऊर्जा, अपरिमित ऊर्जा जो है हमारे पास में है और उस ऊर्जा का क्षय होता रहता है, तो उस ऊर्जा को ठीक से चैनलाइज किया जाए, ये जानना भी वास्तव में बहुत आवश्यक था। और जैसा आपने बताया बंध के लिए कि बहुत इम्पोर्टेंट है, मुख्य रूप से तीन प्रकार के बंध की बात आती है, जालंधर बंध, उड्डयन बंध, मूल बंध। और ये तीनों बंध जो मिला दिया जाए इनको तो महाबंध का नाम इनको जो है दे दिया जाता है। तो वास्तव में इनका अपना एक अलग प्रभाव है और आप निश्चित रूप से जब प्रैक्टिकल अभ्यास करेंगे तो उसमें एक एक बंध को जब आप करेंगे आपको पता लगेगा तो उसका एक अलग ही मतलब एक प्रभाव आपको महसूस भी हुआ। जैसे कि उड्डयन की भी हम बात करें तो उड्डयन का मतलब ही उड़ना है, ऊपर उठना है। तो उड्डयन बंध के माध्यम से प्राण ऊर्जा को ऊपर की ओर चैनलाइज किया जाता है। इसी तरह से हर बंध का एक अपना अलग महत्व है। तो मैं यहाँ ज़्यादा चर्चा ना करते हुए, क्योंकि जब आप इसका वास्तविक स्वरूप जो है प्रैक्टिकल के माध्यम से जानेंगे तो उसका लाभ और उसकी जो आवश्यकता है उसको आप ठीक से समझ पाएंगे। हम नेक्स्ट बात करते हैं ध्यान साधना की। तो जैसा कि नाम से ही पता चलता है कि ध्यान का अर्थ जो है वो किसी एक विषय को धारण करके उसमें मन को एकाग्र करना होता है। यहाँ ध्यान के विषय में हम ये भी कह सकते हैं कि ये एक चिंतन की क्रिया है। एक चिंतन की क्रिया जो है वो ध्यान कहलाती है, जो कि मन की शक्तियों को अपने जीवन में उजागर करने के लिए जिस प्रक्रिया को हम अपनाते हैं उसे हम ध्यान साधना कहते हैं। ध्यान अंतर मन की निर्विकार अवस्था है। यह मन की शक्तियों को नष्ट होने से बचाता है तथा एकाग्रता को भी बढ़ाता है। तो ध्यान के विषय में आजकल तो बहुत चर्चा होती है आचार्य जी, हम जब भी देखते हैं लोगों को तो ये चर्चा बहुत होती है, चाहे उन्हें आसन आते हैं नहीं आते, चाहे उनको उनका शरीर इस लायक बना है नहीं बना, प्राणायाम वो करते हैं नहीं करते, इसका कोई मतलब नहीं है। लेकिन वो सबसे पहले कहते हैं जाकर के हमें ध्यान साधना करा दीजिए। और कई बार बड़ी हंसी भी आती है क्योंकि अष्टांग योग में बड़ा सीधा सा जो अगर हम बात करें तो एक जिक्र आता है कि जो बिल्कुल साधारण से लोग हैं, जो साधक निम्न कोटि के हैं, जिनको जानकारी नहीं है, सामान्य साधक हैं, उनको एक एक सीढ़ी पार करते हुए ऊपर चढ़ना चाहिए। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि, यही क्रम जो है महर्षि पतंजलि ने जो अपने साधन पाद में उसका वर्णन किया है। साधन पाद ही उन्होंने इन्हीं जो साधक हैं इन्हीं लोगों के लिए स्पष्ट रूप से किया है। तो आचार्य जी, यहाँ हम ध्यान साधना के विषय में पहले जनरल एक बात कर लेते हैं कि लोग जो है किस तरह से बात करते हैं कि सब हमें ध्यान सिखा दीजिए या हमें ध्यान करा दीजिए, इसके विषय में आजकल जनरल क्या आप समझते हैं उसके बारे में सर?
तो ये तो बात बिल्कुल आप सही कर रहे हैं कि सामान्यतया आजकल जो लोग जिस पर चर्चा करते हैं या तो वो कहते हैं कि हमें कुछ ऐसा कुछ बता दें कि जिससे जो है हमारा ये रोग दूर हो जाए, कुछ आसन बता दें। योग को आसन ढेर सारे लोग समझते हैं और जो थोड़ा लोग जो थोड़ा बहुत समझते भी हैं वह ध्यान समझ लेते हैं कि वो ध्यान करवा दें, ध्यान करवा दें। और ध्यान कुछ ऐसी चीज़ समझते हैं कि जैसे कोई गोली हो, गोली आप दे दें और वो गोली से आपको तुरंत इफेक्ट हो जाता है, वैसे आप वो चीज़ ध्यान के विषय में बता दें तो उनको इफेक्ट हो जाएगा। वास्तव में ध्यान एक एक साधना है और उस साधना को सिद्ध जब करते हैं तब वह ध्यान की अवस्था होती है। महर्षि पतंजलि पर अगर हम देखें तो वैसे तो महर्षि पतंजलि जो हमारा योग दर्शन है वह समान दर्शन माना जाता है सांख्य दर्शन का, तो योग के प्रणेता ही महर्षि कपिल माने जाते हैं। अगर देखो तो हिरण्यगर्भ महर्षि कपिल ही थे। महर्षि कपिल ने जो सांख्य दर्शन में कहा है वह कहा है कि ध्यानम निर्विषयम मनम, मन का निर्विषय हो जाना, जो हमारे पांचों विषय हैं इंद्रियों के, उन पांचों विषयों का ठहर जाना, रुक जाना, वो पांचों विषयों का रुक जाना, उसको उन्होंने ध्यान कहा है। महर्षि पतंजलि थोड़ा सा उसको सिंप्लीफाई कर देते हैं। जैसा कि आपने बताया कि जो है ये निम्न कोटि के साधकों के लिए उन्होंने अष्टांग योग दिया, बड़े बड़े साधकों के लिए, अच्छे साधकों के लिए, भगवान बुद्ध जैसे लोगों के लिए उन्होंने सीधा समाधि पाद बता दिया, दूसरे प्रकार के साधकों के लिए उन्होंने क्रिया योग बता दिया, तीसरे प्रकार के साधकों को, हम जैसे सामान्य लोगों को उन्होंने ये बताया। और उन्होंने जो उनका जो तीसरा पाद है विभूति पाद, विभूति पाद में ध्यान धारणा ध्यान समाधि को उन्होंने लिया, बाकी पांचों को उन्होंने साधन पाद में लिया। इसके पूर्व के पांच हैं जिसको हम बहिरंग योग कहते हैं, उसको उन्होंने साधन पाद में लिया। बाकी इन तीनों को जिसको संयम कहते हैं, तीनों को जोड़ने को उन्होंने उसको विभूति पाद में लिया। वहाँ पर वो कहते हैं धारणा और ध्यान और समाधि को वह एक एक ऊपर स्थिति कहते हैं। धारणा को कहते हैं कि देश बंध से चित्त से धारणा। आप अपने मन को कहीं एक देश में, देश का मतलब उनके स्थान है, चाहे वह बाहर हो या अंदर हो, वहाँ पर बाँध देने को धारणा कहते हैं। यानी आप अपने चित्त को कहीं बाँध दें, चित्त को कहीं एक जगह पर ठहराने का प्रयास कर दें, उसको वो धारणा कहते हैं। फिर ध्यान पर आते हैं और ध्यान पे कहते हैं कि तत्प्रत्यय एकतानता ध्यानम। फिर आप उस धारणा पर जहाँ आप बाँध रहे थे, अभी आप प्रारंभ में क्या करते हैं? प्रारंभ में करते हैं कि आप एक जगह कहीं बांधते हैं, फिर वहाँ से वो टूट जाता है, फिर दूसरी जगह चला जाता है। इस तरह से वह हज़ारों जगह आप पाँच मिनट ध्यान करें तो आप देखें कि सैकड़ों जगह आपका मन जाएगा, एक जगह से दूसरी जगह फिर आप उसको लाएंगे, तो इस तरह से वह बिखरा हुआ रहता है। वो कहते हैं कि जब उसका, जब आप धारणा का अभ्यास कुछ दिन करते हैं तब आपके मन का बिखराव कम होता है। तो तत्प्रत्यय एकतानता ध्यानम, आपका मन जो है वह एकतान होने लगता है, एक जगह पर थोड़ी देर के लिए वह स्थिर होने लगता है। पहले से ज़्यादा देर के लिए जब स्थिर होने लगता है तो उसको वह ध्यान कहते हैं। इस ध्यान को लोग दो अर्थों में लेते हैं कि आप अपने मन को कहीं एक जगह पर ज़्यादा देर तक एकाग्र कर लें, एक अर्थ तत्प्रत्यय एकतानता ध्यानम का यह भी लोग अर्थ निकालते हैं। दूसरा, जैसे चौहान साहब आपने कहा कि किसी एक विषय पर चिंतन करने का, आप किसी एक विषय पर कोई एक अपने जीवन का लक्ष्य बनाएं, उस पर जब आप मन को ज़्यादा देर तक एक चीज़ पर एकाग्र कर लें तो उसको भी ध्यान कहा जाता है। तो लेकिन जो ध्यान साधना की विषय है वो तो खैर जो हम एक विषय पर चिंतन करेंगे वो तो चलते फिरते उठते बैठते वो करें, लेकिन जब हम साधना की बात करते हैं तो वह है कि किसी भी आप एक ध्यान के आसन में बैठ करके मन को किसी एक जगह पर, चाहे वह आंतरिक हो या बाह्य हो, ज़्यादातर आंतरिक ही होना चाहिए, किसी एक आलंबन पर जब आप मन को एकाग्र करते हैं और जब आपका मन किसी एक जगह पर ज़्यादा देर तक एक रस होकर के टिका रहता है। एक रस होने का मतलब कि जैसे अभी आपका मन यहाँ है, अभी थोड़ी देर के बाद आपका मन दूसरी जगह चला गया, फिर दूसरी थोड़ी जगह के बाद तीसरी जगह चला गया, तो इस तरह से बटा हुआ था। लेकिन अब आप उन्हीं तीनों पलों में आपका मन अब जो तीन जगह आपका मन गया तीन सेकंड में, अब आप तीन सेकंड एक जगह पर जब आप एकाग्र कर लिए तो उसको हम कहते हैं कि एकतान हो गया। जब वह मन एकतान हो जाता है, एक जगह पर ज़्यादा देर तक एकाग्र हो जाता है, तो महर्षि पतंजलि के अनुसार वह ध्यान होता है।
तो आपने ध्यान साधना के विषय में आचार्य जी बहुत ही सुंदर तरीके से हमारे जो प्रशिक्षणार्थी हैं उनको बताया और हम समझते हैं कि वो समझ गए होंगे कि जो साधारण साधक हैं उनके लिए सीधे सीधे ध्यान साधना की बजाय एक एक स्टेप पूरा करने के पश्चात आना चाहिए। हम मंत्र की यदि बात करते हैं, क्योंकि ध्यान साधना के जो चार अलग अलग साधन बताए गए हैं, पहले साधन में हम मंत्र की बात करते हैं तो मंत्र का शाब्दिक अर्थ प्रकट ध्वनि।
यानी यदि वास्तविक परिभाषा की हम बात करते हैं तो जिसके मनन से, उच्चारण से, बोलने से हमारे समस्त कार्य पूरे हो जाएं, वही मंत्र है। और जब हम मंत्र कोई बोलते हैं तो आप खुद भी महसूस करेंगे, कभी आप मंत्र का एक सही लय में और उच्चारण करें तो निश्चित रूप से आपके शरीर से कुछ एनर्जी निकलने लगेगी, वहाँ कुछ तरंगें उत्पन्न हो जाएंगी, वाइब्रेशन जो है आप महसूस करेंगे उसको। जो अगर हम ओम की बात करते हैं, ओम तो बहुत ही प्रचलित मंत्र है और हमारे कई मतलब जो भी हमारे पुराने शास्त्र, वेद, उपनिषद, इन सभी में इसका विशेष रूप से महत्व और इनका प्रचलन माना गया है। इतना प्रचलन इसका रहा है कि आज हम जब भी कोई भी मंत्र जब पढ़ते हैं तो उसमें ओम सबसे पहले माना जाता है। और ओम के जब से मनुष्य वास्तव में अंतर्मुखी होने लगता है, इसलिए जब भी हम योग की साधना करते हैं तो उसमें ओम अक्सर हम सबसे पहले चैंटिंग करते हैं, तीन बार कम से कम ओम की चैंटिंग करते हैं। तो उससे हमारा जो ध्यान इधर उधर भी कहीं होता है, चंचल मन जो हमारा होता है, तो वो अपनी जगह वापस आ जाता है और एकाग्र हो जाता है। और एक अलग जो एनर्जी निकलती है, वहाँ का वातावरण जो होता है वो भी योगमय वातावरण हो जाता है। तो मंत्र बहुत ही इम्पोर्टेंट है और आप अपने इस पाठ्यक्रम में जो इसको डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा। सेकंड साधन है अजपा साधना। अजपा जो है वो इसका नाम है स्वतः स्फूर्ति चेतना, जो जागृति आ जाती है, चेतना आ जाती है। तो ये भी जो है जप में मंत्र के साथ ही स्मरण इसका हो जाता है। तो अजपा जब जो है वो हृदय से होता है, इसमें हम मुख से ज़्यादा कुछ बोलते नहीं हैं, शांत रहते हैं और अंदर हमारे हृदय में वो मंत्र चलता रहता है, हमारा मन एकाग्र हो जाता है। तो सहज श्वास पर इसमें हमें खास तौर से ध्यान देना चाहिए। तीसरा जो साधन है, इम्पोर्टेंट साधन, यदि हम उसकी बात करते हैं तो वह अंतर्मौन। अंतर्मौन बहुत ही बढ़िया, ये अंदर की शांति का साधन है, जो ध्यान साधना है, योग का ही बुनियादी अभ्यास है और बौद्ध धर्म की साधना का प्रमुख अंग भी है। हम देखते हैं बहुत सारे बौद्ध जो हैं वो इसे विपश्यना जो है वर्ड का इसका इस्तेमाल करते हैं। जब तक मन में राग है, जब तक मन में द्वेष, जब तक दुख ही दुख है, मिटे न मन की क्लेश। तो ये अंतर्मौन जो है एक बड़ी साधना है, एकाग्रता इससे सहज ढंग से प्राप्त हो जाती है।
इससे साधक जो है उसमें और भी कई चीज़ें अंतर्मौन करने से वो उसको आ जाती हैं। चौथा हमारा जो साधन है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट साधन है, वह है स्वदर्शन। और स्वदर्शन का अर्थ आप समझ रहे होंगे, स्वयं का दर्शन, स्वयं अपने अंदर जो है दर्शन करना, एकाग्रचित होकर के स्थिर हो जाना और ध्यान साधना के माध्यम का वास्तव में ये बहुत ही महत्वपूर्ण अभ्यास है। स्वदर्शन करके हम अपने सारे जो केंद्र हमारे छह मनोशक्ति केंद्र हैं और तीनों नाड़ियों ईड़ा पिंगला सुषुम्ना जो आपस में मिलने से बनते हैं, इन केंद्रों को योग विज्ञान में हम चक्रों के नाम से जानते हैं। तो इस प्रकार हमारे शरीर में जो चक्र हैं और योग विज्ञान में उनका जो चक्रों का अलग अलग नाम दिया गया है, तो यदि हम उनको देखें तो मूलाधार चक्र है, स्वाधिष्ठान चक्र है, मणिपुर चक्र है, अनाहत चक्र है, विशुद्धि चक्र है और हमारा आज्ञा चक्र है, सहस्रार चक्र है। और इनका स्थान भी आप यदि देखें, मूलाधार चक्र का जो स्थान है गुदा द्वार से लगभग डेढ़ इंच ऊपर और पंच महाभूत में पृथ्वी, जो स्वाधिष्ठान चक्र है योनि, मणिपुर चक्र नाभि, अनाहत चक्र हृदय, विशुद्धि चक्र कंठ, आज्ञा चक्र भूमध्य और सहस्रार चक्र ब्रह्मरंध्र। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चक्र हैं और जब इनकी गहन साधना जब की जाती है तब एक एक चक्र को हम कुंडली माध्यम से, जैसे आचार्य जी बता रहे थे कि कुंडली का जागरण जब हम करते हैं तो उस के माध्यम से एक एक चक्र का भेदन करते हुए हम ऊपर की ओर बढ़ते हैं। और अगर हम योग निद्रा की बात करें तो इसमें योग निद्रा भी बहुत इम्पोर्टेंट मैं समझता हूँ कि योग निद्रा के माध्यम से जिन लोगों को नींद जो है वो बहुत कम मिलती है या उनको परिश्रम बहुत ज़्यादा करना पड़ता है या जो योगी लोग कम सोते हैं, उसका एक यही कारण है कि जो योगी हैं वो योग निद्रा के माध्यम से वो ये नींद ले लेते हैं। तो हम योग निद्रा की यहाँ बात करते हैं। इस समय आचार्य जी से मैं प्रश्न करूँगा कि योग निद्रा के विषय में सबसे पहले हमारे जो ट्रेनीज हैं इनको जानकारी प्रदान करें।
जैसा कि आपने कहा योग निद्रा, योग का मतलब होता है जगना और निद्रा का मतलब होता है सोना। तो दोनों एक दूसरे के व्याघाती लगते हैं, लेकिन वास्तव में अगर देखा जाए तो जैसा कि आपने कहा कि जिनको नींद नहीं आती, मैं तो ये कहूँगा कि जिनको नींद नहीं आती है उनको तो छोड़ ही दीजिए, योग निद्रा आज के इस युग में जो मशीनीकरण का युग है, आधुनिक युग है, हम केवल बाहर की ओर ही भाग रहे हैं, उस युग में योग निद्रा रामबाण है। कारण इसका यह है कि हमारा मन सदैव बाहर की ओर भागा रहता है।
बाहर की ओर भगे हुए मन को अंदर लाने का अगर कोई तरीका है और बहुत कम समय में, यद्यपि तो हमारे योग के सारे तरीके अंदर लाने के ही हैं, लेकिन बहुत कम समय में दो मिनट, चार मिनट, पाँच मिनट में उसको अंदर की ओर ले आएँ, उस टेक्निक को हम योग निद्रा कहते हैं। योग निद्रा के अभ्यास से आप अपनी जो भी दिन भर की जिन दिन भर के जो भी आपके एंजाइटी हैं, स्ट्रेस हैं, या जो हम काम करते हैं उसमें एंजाइटी स्ट्रेस आना स्वाभाविक सी बात है। या हम अपने ऑफिस में काम करते हैं, पढ़ने का काम करते हैं, बच्चे पढ़ पढ़ रहे हैं, उसमें टीचर से या अपने मित्रों से जो कुछ भी हमें तनाव की चीज़ें आती हैं, उन सबको दूर करने के लिए अगर हम शाम को घर पहुँचें और पाँच मिनट के लिए इसका अभ्यास कर लें, आप देखें कि उसमें क्या होता है कि आप अपने दिन भर के पूरे क्रियाकलापों को भूल जाएंगे। वो पूरे क्रियाकलापों को भूल करके आप तुरंत ही प्रेजेंट में आ जाएंगे। तो सामान्यतः आज के जीवन में क्या होता है कि हम ऑफिस के काम को घर ले जाते हैं, घर के काम को ऑफिस ले जाते हैं, तो हमें टेंशन बना रहता है। हमें एक चाहे बच्चे पढ़ने वाले हों उनके लिए भी टेंशन बना रहता है। घर में आए तो पता लगा स्कूल की चीज़ों को लेकर के आए, स्कूल में गए तो घर की चीज़ों को लेकर के गए। तो इस तरह से हर व्यक्ति को एक एक प्रकार का तनाव बना ही रहता है। योग निद्रा के अभ्यास से आप उन सब से मुक्त हो जाते हैं। ऑफिस के काम को ऑफिस में ही छोड़ देंगे। अगर आप घर आएंगे और पाँच मिनट के लिए योग निद्रा कर लें तो आपका ऑफिस की काम भूल जाएंगे आप, आप फिर आप घर पे केंद्रित हो जाएंगे। तो इस तरह से आपका पारिवारिक जीवन, आपका व्यक्तिगत जीवन, जो भी आप तनाव अंदर पाले रहते हैं, तनाव अंदर पालने से आप देखें कि उससे आपको अनेक प्रकार के अनेक प्रकार की बीमारियां होती हैं। जैसे आप बहुत तनाव पाल लें तो आपको आपको हाई ब्लड प्रेशर हो जाएगा, आपका हाइपरथायराइड हो जाएगा, हाइपोथायराइड हो जाएगा, इस तरह की डायबिटीज़ हो जाएगी, इस तरह की समस्याएं होती हैं। अगर आप इसका अभ्यास करते हैं तो आप अपने व्यक्तिगत स्थिति में देखें आप रोग मुक्त रहेंगे, आपको काम, क्रोध, लोभ, मोह ये कम सताएंगे। दूसरा, इससे सामाजिक आपका पारिवारिक जीवन भी बहुत अच्छा होता है, आपका ऑफिस का जीवन भी बहुत अच्छा होता है, बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं उनका स्कूल का जीवन भी बहुत अच्छा होता है। और इतना ही नहीं, हमारे यहाँ योग में जो अष्टांग योग हैं, अष्टांग योग में प्रत्याहार वह योग निद्रा की ही श्रेणी में आता है। तो प्राणायाम के बाद प्रत्याहार होता है। उस जब आप प्रत्याहार को करते हैं तो उससे आप धारणा के लिए भी तैयार हो जाते हैं, ध्यान के लिए भी तैयार हो जाते हैं। जैसा कि चौहान साहब ने कहा कि यह एक एक क्रम होता है, आप एक तरफ से उछल करके कहीं नहीं पहुंच सकते हैं, एक एक सीढ़ी से पहुंचते हैं। तो यह भी हमारी एक सीढ़ी है और इस सीढ़ी के माध्यम से आप धारणा, ध्यान और समाधि तक भी पहुंच सकते हैं और अपने जीवन को, जो दैनिक जीवन है, उसमें आप कितनी शांति आप खुद प्राप्त कर सकते हैं और दूसरों को भी दे सकते हैं।
बिल्कुल आचार्य जी, आपने जो ये बात बताई मैं समझता हूँ कि बहुत ही महत्वपूर्ण है और प्रशिक्षणार्थी इस बात को बिल्कुल निश्चित रूप से उनको जान लेना चाहिए, क्योंकि मैं बार बार एक ही चीज़ कहता हूँ कि समाज में जाकर के उनको अपना जब कुछ योग का ज्ञान देना है और योग अभ्यास कराना है तो उनको गहराई के साथ इन सब चीज़ों का चिंतन करना चाहिए और उसका अभ्यास जो है प्रैक्टिकल व्यवहारिक लाइफ में जो है उनको मेरे ख्याल से लाना चाहिए। तो योग निद्रा वास्तव में एक बहुत ही महत्वपूर्ण योग अभ्यास के रूप में है और बहुत सारी बीमारियों का हल इसमें है। जो लोग ऑफिस में कहीं भी मान लीजिए बैठे हैं या ऑफिस में बहुत व्यस्त हैं, चिंतन में हैं या चिंता बहुत ज़्यादा उनको सता रही है, तनावग्रस्त हो गए हैं, तो ऐसे लोगों को जो अगर योग निद्रा करा ली जाए और योग निद्रा जो है एक अभ्यास के क्रम में ज़रूर रखा जाए, जैसे समापन के समय जो है पाँच मिनट, सात मिनट, पंद्रह मिनट तक जो अगर योग निद्रा की अवधि ले ली जाती है तो मैं समझता हूँ कि बहुत सारी चीज़ें उसमें ठीक हो जाती हैं। जो डिसऑर्डर्स हैं वो ठीक होने लगते हैं। जो मन में एक चंचलता है वो अपनी जगह केवल जो स्वदर्शन के तरह चलना है उसमें वो हर शरीर के भाग को शिथिल करते हुए, उसके दर्शन करते हुए और एक पूर्ण ऊर्जा का संचालन उनके शरीर में हो जाता है। तो वास्तव में ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है योग निद्रा और इसके माध्यम से जो हमारे ट्रेनीज हैं वो कई चीज़ों को दूर कर सकते हैं। यहाँ डॉक्टर तबस्सुम जी से एक मेरा प्रश्न इसलिए होगा क्योंकि डॉक्टर तबस्सुम ऑलरेडी बहुत सारे पेशेंट्स को आप जो है वो हैंडल करती हैं। किस किस तरह के पेशेंट आते हैं आपके पास जो ध्यान और योग निद्रा के माध्यम से उनको उन बीमारियों पर आप कंट्रोल कर पाते हैं।
जी, जैसा कि आचार्य जी ने बहुत ही अच्छे ढंग से हमें मुद्राओं का, बंध का, <clears throat> योग निद्रा, योग साधना के बारे में ज्ञान दिया। अब क्योंकि आप ट्रेनर्स हैं तो आप उनको स्वयं सही ढंग से ज्ञान प्राप्त करके उसको एज ए थेरेपी दूसरों को ट्रीट करने में कैसे उसको यूज़ कर सकते हैं, तो पहले तो स्वयं ही इसका अभ्यास करें। अब जैसे मुद्राएँ हैं तो सिंपल हस्त मुद्राएँ हैं जो करने में भी आसान है, उसके लिए हमें किसी बहुत टेक्निक की इसकी ज़रूरत नहीं है। तो वायु विकार से संबंधित जैसे रोग हैं उसमें बहुत बड़े-बड़े और बहुत ही क्रॉनिक डिजीज़ेज आ जाती है, अल्जाइमर्स डिजीज़, पार्किंसंस डिजीज़, गठिया के रोग हैं, तो केवल वायु मुद्रा का अभ्यास करके इन बड़े-बड़े रोगों से काफ़ी हद तक बच सकते हैं। इसी तरह से योग निद्रा की जो हमने बात करी, ये तो आजकल की जो बहुत ही भयंकर समस्या जिसको हम स्ट्रेस, डिप्रेशन, मानसिक रोग, जो छोटे बच्चे से लेके बड़ों से लेके बूढ़ों तक हर कोई इससे पीड़ित है।
तो हर आयु वर्ग के लिए ये बहुत ही उपयोगी चीज़ है। बच्चों में भी हम स्ट्रेस देख रहे हैं, चाहे वो पढ़ाई का स्ट्रेस हो, बड़ों में भी ऑफिस का और कंपटीशन का, इन सब का स्ट्रेस रहता है, एंग्जाइटी रहती है और बुज़ुर्गों में भी किसी न किसी तरह का स्ट्रेस रहता ही है। तो सभी आयु वर्गों के लिए ये जो, चाहे वो मुद्राएँ हों, चाहे योग साधनाएँ हैं, योग निद्रा हो, उनका अभ्यास करना बहुत ही ज़रूरी है। तो बचपन से ही हम आदत डालें कि सही ढंग से शरीर को शिथिल करके योग निद्रा का अभ्यास बच्चों में भी कराएँ, बड़ों में भी कराएँ और साथ ही साथ बुज़ुर्गों में भी कराएँ। तो सही विधि और सही टेक्निक को समझ करके, सीख करके अगर हम इसका अभ्यास करते हैं तो ना केवल शारीरिक रोग यानी कि हमारे जो फिज़िकल फटीग होती है, शरीर शरीर भी थका हुआ रहता है काम की वजह से, थकावट की वजह से, और साथ ही साथ मेंटल फटीग जो मानसिक थकावट है, दोनों ही चीज़ें काफ़ी हद तक हमारी कंट्रोल हो सकती है हम सही ढंग से जब हम योग निद्रा का अभ्यास करते हैं, क्योंकि शरीर का एक एक अंग, एक एक चैनल जो होता है वो शिथिल हो जाता है, रिलैक्स हो जाता है, हमारे अंदर की जो इंद्रियां हैं वो शांत हो जाती हैं, जो चित्त है, जो हमारा मन जो दिन भर के कामों में, स्ट्रेस में जो चंचलता से भरा रहता है, मन भी शांत हो जाता है। तो हम संपूर्ण स्वास्थ्य की प्राप्ति कर सकते हैं, चाहे वो शारीरिक हो, मानसिक हो, आध्यात्मिक हो या भावात्मक हो। तो इन सभी क्रियाओं के द्वारा, योग निद्रा के द्वारा हम संपूर्ण स्वास्थ्य की प्राप्ति भी कर सकते हैं।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपने बहुत ही सही बताया और मैं समझता हूँ कि आ, हमारे जो ट्रेनीज हैं वो इस बात को समझ रहे होंगे कि कितना इम्पोर्टेंट ये ध्यान साधना का ये जो टॉपिक है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और आपने बताया भी कि तरह तरह के पेशेंट्स जो हैं वो आपके पास आते हैं और आप एनी योग और नेचुरोपैथी के माध्यम से उनको ट्रीटमेंट आप देते हैं। और ऐसा नहीं है कि और भी जो है जो हमारी मेडिकल जो साइंस है, मेडिकल जो हमारा सिस्टम है, हम दूसरी भी चिकित्साएँ उसमें लेते हैं, लेकिन योग यदि हम चिकित्सा लेते हैं और प्रकृति का यानी कि नेचुरोपैथी का हम सहारा लेते हैं तो उसमें कोई ना दवाई की आवश्यकता है, किसी तरह की मेडिसिन की उसमें, यानी ड्रगलेस हमारी ये पद्धति है और हम आसानी से उसको ट्रीट भी कर पाते हैं और उसको पहले से बेहतर कर पाते हैं। स्वस्थ होने के साथ साथ वो आरोग्यता उसको मिल जाती है। और इसके साथ ही एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ जो इसमें आती है कि उसकी जो प्राणिक शक्ति है, यानी कि हम ये भी कह सकते हैं कि जो उसका रोगों से जो लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता है उसका भरपूर विकास होता है। तो इसलिए ये और ज़्यादा महत्वपूर्ण जो है चिकित्सा पद्धति हो जाती है, जिसको लोग आज अपना रहे हैं स्वास्थ्य के लिए, स्वस्थ रहने के लिए, समाज के लिए, अपने लिए। हमारे ऋषि मुनि तो बहुत पहले से इसको अपनाते आए हैं। मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि जो आपकी यूनिट नंबर 10 है, जिसमें संवर्धन के लिए योग, तो संवर्धन के लिए योग अपने स्वास्थ्य की रक्षा करने के लिए, अपने स्वास्थ्य को ठीक रखने के लिए, आरोग्य प्राप्त करने के लिए हमें जो है वो योग करना है। और उसमें सभी के लिए उसमें बताया है यूनिट नंबर दस में कि बच्चों के लिए योग, किशोरों के लिए योग, बड़े लोगों के लिए योग, महिलाओं के लिए योग, वृद्धों के लिए योग। तो अलग-अलग जो उसमें दिया है वो हमें ये देखना है, स्पष्ट उसमें टॉपिक्स दिए गए हैं कि कौन-कौन से आसन, कौन-कौन सी मुद्राएँ, कौन-कौन से प्राणायाम उसमें हम करा सकते हैं, सूर्य नमस्कार हम कहाँ करा सकते हैं और सूक्ष्म व्यायाम हम कहाँ करा सकते हैं। षटकर्म का विशेष रूप से ध्यान रखें। षटकर्म को हालांकि अलग समझ दिया जाता है, कुछ लोग उसे करना नहीं चाहते, तो षटकर्म जो है वो शारीरिक शुद्धि के लिए बहुत आवश्यक है। जो अगर हमारा शरीर जो है शुद्ध हो जाता है तभी हम आसन प्राणायाम ये सब करने के लिए उसके अधिकारी हो पाते हैं और ठीक से कर भी पाते हैं। तो आप उस टॉपिक के अकॉर्डिंग जो आपका दसवां यूनिट है उसके अकॉर्डिंग आप कैपेसिटी ध्यान रखें। बच्चे हैं तो बच्चों के अनुसार कराएं, वृद्ध हैं तो वृद्धों के अनुसार कराएं, और महिलाएं हैं तो उनको भी कौन सा कुछ आसन ऐसे हैं जो वर्जित हैं। मैं समझता हूँ आचार्य जी कौन से ऐसे आसन, एक दो आसन जो हैं जो जिनको महिलाओं को नहीं कराने चाहिए हमें?
आ, महिला ऐसा तो कुछ बहुत विशेष नहीं है, लेकिन जैसे हमारा मयूरासन है, मयूरासन महिलाओं के लिए वर्जित कहा गया है।
जी
मयूरासन की जगह पर आ, हमारे जो बहुत महत्वपूर्ण है बिहार स्कूल ऑफ योगा के, उन्होंने एक नया आसन दिया है। उसमें है कि केवल जो आप मयूरासन करते हैं अपने आ, हाथ के टहनियों पर जो अपने पूरे शरीर को उठाते हैं, उसमें पूरे शरीर को उठाएं न केवल अपर बॉडी उठाएं, पैर को ज़मीन पर रखें। इस तरह से है। दूसरा, जैसे कि मासिक वगैरह के समय में हम वो आसन ना करें जो आसन सिर को नीचे करने वाले होते हैं और पैर को ऊपर करने वाले, जैसे हेड स्टैंड है और सर्वांग आसन है, विपरीत करणी मुद्रा आदि है, इनका अभ्यास इनका अभ्यास नहीं करना।
बिल्कुल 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 आचार्य जी, तो आपने बिल्कुल सही बताया कि ऐसे आसनों को ध्यान रखना चाहिए। तो मेरा तो उद्देश्य यही था कि ताकि आप लोग ये समझ सकें कि कौन से आसन या ये मुद्राएं जो है नहीं करानी चाहिए। तो ये चीज़ें आपको विशेष रूप से ध्यान भी रखनी है। मुझे लगता है कि ये आपको बहुत पसंद आया होगा। आपकी बहुत सारी समस्याएं कुछ हैं भी, तब भी आप अपने जो सेंटर पे जहां आप अपना प्रैक्टिकल प्रशिक्षण ले रहे हैं वहां सीधे संपर्क कर सकते हैं। हमसे भी कभी आप चाहें तो संपर्क कर सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आपका भी सर बहुत बहुत धन्यवाद आचार्य जी, डॉक्टर तबस्सुम जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।